सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष श्रीमद् भगवद गीता के दसवें अध्याय के बत्तीसवें श्लोक पर प्रवचन सुनाने जा रहा हूँ। श्री भगवान उवाच। भगवान कहते हैं, सर्गानाम आदिरंतस्य मध्यम चाय अहम अर्जुन, अध्यात्म विद्या विद्यानाम वादः प्रवदतामहम। अर्थात, हे अर्जुन, सृष्टियों का आदि अंत और मध्य मैं ही हूँ और विद्याओं में मैं अध्यात्म विद्या हूँ और तत्व निर्णय करने में मैं वाद हूँ। तो यहाँ पर भगवान ने यह बताया है कि ये जो तमाम सृष्टियाँ हैं, जो कुछ भी उत्पन्न हो रही हैं, वो जिससे उत्पन्न हुई थी वहाँ और अभी इस वक्त जैसी है और आगे जैसी हो जाएंगी, वे वस्तु चाहे बड़ी हों चाहे छोटी हों, चाहे बहुत छोटी हों चाहे बहुत बड़ी हों, चाहे जड़ हों चाहे चेतन हों, चाहे लोक हों चाहे परलोक हों, चाहे कोई अवस्था हो, उन सब के आदि मध्य और अंत में वही है। यानी सब कुछ वही है, क्योंकि किसी चीज़ का आदि मध्य और अंत होता है। और मध्य का अर्थ यह नहीं समझना चाहिए कि सिर्फ दो बिंदु के ठीक बीचों बीच का स्थान, आदि और अंत के दरमियान जो कुछ भी है वह मध्य ही कहलाता है, सिर्फ केंद्र की बात नहीं है। तो यानी सब कुछ, हर तत्व यही है। यहाँ पर वे यही कहना चाहते हैं कि उनके सिवाय कुछ नहीं है और ये सारी वस्तुएं उनकी ही विभूतियां हैं, वे सारी वस्तुएं वे ही हैं। और जैसा कि सबको विदित है, शास्त्र में बताया गया है कि यह जो सृष्टि है, इस, इसकी जो उत्पत्ति हो रही है, तो उसके लिए गर्भोदकशायी विष्णु हैं, फिर क्षीरोदकशायी विष्णु हैं, और फिर ब्रह्मा है, जिनसे कि यह सृष्टि उत्पन्न हो रही है। और पालन में विष्णु हैं और संहार में शिव है। तो इस तरह से ये चक्र चलता रहता है। यहाँ पर शिव किसी व्यक्ति को नहीं समझना चाहिए, नहीं विष्णु या क्षीरोदकशायी विष्णु या गर्भोदकशायी विष्णु या ब्रह्मा को कोई व्यक्ति समझना चाहिए। ये सब अवस्थाएँ हैं, इसके भीतर के फोर्स हैं। तो उन भिन्न भिन्न फोर्स का इन्होंने नाम दिया। जैसे आज विज्ञान भिन्न भिन्न फोर्स का अलग अलग नाम देता है, कोई न्यूक्लियर फोर्स है तो कोई ग्रेविटेशनल फोर्स है, तो उस तरह से यहाँ नाम दिया जाता है। तो अलग अलग फोर्स के नाम हैं ये सब। वो धार्मिक शब्दावलियाँ हैं, आप ऐसा समझ सकते हैं। तो ये कह रहे हैं कि ये पूरी सृष्टि जो चलती है, जो वस्तु है वे, जो इसके फोर्सेस हैं वे, जो इसके चार्ज हैं, जो इसका अधिष्ठाता है, यानी जहाँ से उसकी उत्पत्ति हो रही है, वे सब जो अवस्थाएँ हैं सब इन्हीं की हैं, सब पर ब्रह्म परमेश्वर की ही है। और ये सब वासुदेव हैं, सब कृष्ण कृष्ण हैं। फिर उसके बाद कहते हैं अध्यात्म विद्या विद्या नाम, विद्याओं में मैं अध्यात्म विद्या हूँ। विद्या किसे कहते हैं? विद्या कहा जाता है सा विद्या या विमुक्त, विद्या वह है जो हमें मुक्ति दे। वास्तविक विद्या तो वही है, लेकिन ऐसे संसार में बहुत सारे विद्याएँ हैं जिससे कि हम सांसारिक तत्वों को जानते हैं और उसके बाद उनका उपयोग करते हैं। उससे हम कई तरह की रचनाओं में भाग लेते हैं। सामान्य व्यवहार, सामान्य भाषा, जितने भी ये सब सभी विद्याएं ही हैं, परंतु ये विद्याएं ऐसी हैं जो कि हमें बंधन से मुक्त नहीं करती हैं, बल्कि बंधन में ही डालते रहती हैं और हमारे बंधन को बढ़ा देते बल्कि।
और हमारे दुख को बढ़ाती हैं, हमारी वेदना को, हमारी तड़प को बढ़ाती हैं, हमारे अवसाद को बढ़ाती हैं, हमें रोगी बनाती हैं, हमें व्यसनी बनाती हैं। इसलिए ये विद्याएँ वास्तविक विद्याएँ नहीं हैं। ये विद्याएँ बस हैं, विद्याएँ बस इनका नाम बस विद्याएँ है, लेकिन वास्तविक विद्या क्या है? अध्यात्म विद्या। क्यों? क्योंकि वह मुक्त करती है। अध्यात्म विद्या का मतलब वह विद्या जिससे हमारा स्थायी कल्याण हो जाता हो, जिससे अब हमें जानने के लिए और कुछ नहीं रह जाता हो। सामान्य विद्या में तो जानने के लिए कुछ रह जाता है, अध्यात्म विद्या में जानने के लिए कुछ नहीं रह जाता। अध्यात्म विद्या का अर्थ हो गया कि हम अपने आत्मा की विद्या को जानें। तो आत्म तत्व का बोध हो जाना अध्यात्म विद्या है। और यह बाकी विद्या तो आप किसी समय में पढ़ेंगे, लिखेंगे, समझेंगे, करेंगे। इस विद्या में समय महत्वपूर्ण नहीं होता, समय का कोई महत्व नहीं होता, क्योंकि ये हर समय विद्यमान होता है और इसको पढ़ना, समझना, करना कुछ नहीं है। यह सबके लिए उपलब्ध होता है। तो हर समय उपलब्ध है और सबके लिए उपलब्ध है, सदैव उपलब्ध है। और इसके बोध के बिना हमारा कल्याण नहीं है, हमारे दुख वेदना का अंत नहीं है और हमें यथार्थ बोध नहीं होगा। यथार्थ बोध का मतलब क्या हुआ कि यह सृष्टि किस सिद्धांत से, किस नियम से चलती है, उसका बोध हमें नहीं हो पाएगा। अध्यात्म विद्या से ही बोध होता है। अध्यात्म विद्या से आपको फिजिक्स के सारे लॉ अपने आप पता चल जाएंगे। इसका मतलब यह नहीं है कि आप जो फिजिक्स के अभी वैज्ञानिकों ने जो फार्मूला बना दिया है उस फार्मूला की आपको जानकारी हो जाएगी, नहीं, इसका यह मतलब नहीं है। लेकिन इसका यह मतलब अवश्य है कि कोई चीज़ कैसे प्रभावित होती है, कौन उसको प्रभावित कर रहा है, उसका आप साक्षात दर्शन कर सकेंगे, आपको बोध होगा। आपको गुणा गणित लगा करके हिसाब नहीं बैठाना, बल्कि आप साक्षात महसूस करेंगे कि ऐसे हो रहा है, आप उस घटना के साक्षात दर्शी हो जाएंगे। तो कोई भी जो घटना घट रही है उस घटना के निहित जो तात्विक प्रक्रियाएं हैं उसका आपको बोध हो जाता है अध्यात्म विद्या से, क्योंकि पदार्थ जगत और चेतन जगत उसके लिए बिल्कुल स्पष्ट हो जाते हैं, शीशे की तरह साफ दिखता है। उतना साफ दिखता है जितना यह संसार भी साफ नहीं दिखता, उससे ज़्यादा साफ दिखता है वो। तो अध्यात्म विद्या और राज विद्या में ये अंतर है एक तरह से। अध्यात्म विद्या तो में आप निर्गुण स्वरूप की मुख्यता होती है और राज विद्या में सगुण स्वरूप की मुख्यता होती है। अध्यात्म विद्या में आत्मा और परमात्मा को जानना है।
और इस पदार्थ को भी जानना है, वो स्वयं ही पता चल जाता है, जानना नहीं होता है, उसका प्रयास नहीं होता है, बल्कि खुद पता चल जाता है। तो बिना प्रयास के ही पता चल जाता है। तो इस तरह की जो साधनाएँ होती हैं जिससे पता चल जाता है, वे सब सब आध्यात्मिक विद्या में आती है। यह ब्रह्म विद्या है। गीता में हर अध्याय में जो ब्रह्म विद्या लिखा गया है, योग विद्या लिखा गया है, वो यही है, अध्यात्म विद्या। इसलिए अगर कोई कुछ भी पढ़ लिया, अगर अध्यात्म विद्या नहीं पढ़ा वो, यानी उसको बोध नहीं हुआ, तो फिर उसके सब विद्याएं निरर्थक हैं। तो अध्यात्म विद्या के वैसे ग्रंथ तो हैं, जो पारंपरिक ग्रंथ हैं, वेद हैं, उपनिषद हैं, गीता हैं, पुराण हैं, भागवत हैं और वेदांग हैं, तो ब्रह्मसूत्र है। तो भगवान ने यहाँ पर जो ब्रह्मसूत्र है, वेदांत सूत्र, एक तरह से उसी को अपना वो माना है। परंतु वेदांत सूत्र जो लिखा हुआ है वह तो सिर्फ एक ग्रंथ मात्र है। उसमें जो लिखा हुआ है उसको महसूस कर लेना अध्यात्म विद्या है, वह वास्तव में ब्रह्मसूत्र है। वो लिखा हुआ जो उसमें है ब्रह्मसूत्र में, वेदांत सूत्र में, उसको पढ़ लेना एक दूसरी बात है, परंतु वह जो लिखा हुआ है उसको महसूस कर लेना वह अध्यात्म विद्या है। और महसूस करने के बाद फिर जो आप लिखते हैं, फिर वो एक तरह से वह भी अध्यात्म विद्या का शास्त्र होता है। परंतु यहाँ पर जो इंगित किया गया है वो उस अध्यात्म विद्या के लिए किया गया है जो अनुभूति करने योग्य है, तो यह अनुभवात्मक होता है। इसके बाद फिर जो यहाँ पर आगे है कि तत्व निर्णय के लिए किए जाने वाले जो शास्त्रार्थ होते हैं उसमें वाद हों। तो वैसे तो शास्त्रार्थ जो होते हैं तो उसमें लोग अपनी युक्ति दे करके अपने पक्ष का मंडन करते हैं और दूसरे पक्ष का खंडन करते हैं युक्ति प्रयुक्ति से। तो अपने पक्ष को जिताना चाहते हैं, दूसरे पक्ष को हराना चाहते हैं, तो इसको जल्प कहा जाता है।
और जब सिर्फ़ दूसरे पक्ष का खंडन ही खंडन किया जाता है, यानी दूसरा पक्ष कुछ भी रख रहा है तो उसकी बात को काट रहा है। आप लोग कुछ महसूस किए होंगे कि ऐसे कुछ लोग करते हैं कि दूसरा कोई कुछ भी कहता है उसकी बात को खंडन करते रहना, तो इसको वितंडा कहते हैं। और जब अपने पक्ष और दूसरे पक्ष के मतलब न रख करके सत्य क्या है बस इसका जब निर्णय करने के लिए करते हैं तो वह शास्त्रार्थ ऐसा जो होता है, वह तत्व निर्णय के लिए जो वाद विचार जो होता है उसको वाद कहा जाता है। इसमें सत्य महत्वपूर्ण होता है, व्यक्ति नहीं, पक्ष नहीं। इसमें मत महत्वपूर्ण नहीं होता, इसमें क्या सत्य और तथ्य है वे महत्वपूर्ण होते हैं। तो यदि जल्प और वितंडा में कोई उसमें जाता है, अगर वैसा वो करता है तो उसके भीतर में द्वेष की भावना आ जाती है, घृणा की भावना आ जाती है, हिंसा की भावना आ जाती है, क्रोध आ जाता है, अभिमान आ जाता है। तो अक्सर एक संप्रदाय दूसरे संप्रदाय से करते हैं, अपने संप्रदाय को श्रेष्ठ करने के लिए, एक धर्म दूसरे धर्म को, एक मजहब दूसरे मजहब को करते हैं अपने को श्रेष्ठ करने के लिए, वे जल्प और वितंडा में रहते हैं। लेकिन जो आध्यात्मिक व्यक्ति होते हैं उन्हें सत्य और तथ्य से मतलब रहना करना होता है। उन्हें उन्हें किसी पंथ संप्रदाय से या किसी गुरु या किसी ग्रंथ से बहुत मतलब नहीं होता है। वे आस्तिक नास्तिक कोई भी हो सकते हैं, उससे उनको मतलब नहीं होता है। वहाँ तो सत्य और तथ्य ही महत्वपूर्ण होता है। और इसी को भगवान ने अपने विभूति कहा है, वाद कहा है। तो ये वाद इसलिए श्रेष्ठ है क्योंकि यह ग्रहण करने योग्य है और इसमें तथ्य और सत्य और न्याय यही महत्वपूर्ण होते हैं। तो और इसके लिए कोई विद्वेष भावना से नहीं चर्चा की जाती है, इसमें बस चर्चा की जाती है कि क्या सही है, क्या होना चाहिए, क्या अनुभूति है, उस पर चर्चा होती है। तो इसलिए यह जो है भगवान ने इसको कहा कि यह विभूति है, वाद जो है हमारी विभूति है। और वैसे तो आप आजकल की दुनिया में अधिकतर लोग सिर्फ वितंडा और जल्प यही करते हैं, दूसरे का खंडन, दूसरे को नीचा दिखाने के लिए भी सब चर्चा करते रहते हैं कि मैं यहाँ श्रेष्ठ हूँ। तो वहाँ जब मैं का अभिमान आ जाता है और मैं बात रख रहा हूँ इसलिए महत्वपूर्ण हो जाता है, तो सब जो है अहंकार का उसमें आ जाता है और उसमें वास्तविक कल्याण नहीं होता, न उसका बोलने वाले का, वक्ता का, और न ही श्रोता का।
और अंत में ये अनिर्णित रह जाता है। लेकिन वाद में क्या होता है कि निर्णय हो जाता है, क्योंकि उसमें व्यक्ति अपने को महत्वपूर्ण नहीं मानता, न सामने वाले को हीन मानता है। बस ऐसा है कि चर्चा ऐसी होनी चाहिए कि जिससे सत्य उद्घाटित होना चाहिए, तथ्य उद्घाटित होना चाहिए, वह न्याय संगत होना चाहिए, तर्क संगत होना चाहिए, इसलिए कुतर्क नहीं होना चाहिए और बिना किसी राग द्वेष के होना चाहिए, बिना किसी पक्षपात के होना चाहिए। तो ऐसा जब होता है तो उसको वाद कहते हैं और यह यह तत्व निर्णय अंतिम निर्णय होता है, फिर यह निर्णय हो जाता है। और जल्प और वितंडा में तो निर्णय नहीं होता, बल्कि कटुता और बढ़ जाती है और कोई पक्ष संतुष्ट नहीं होता। बहुत सारे दुनिया में शास्त्रार्थ के, भारत में भी शास्त्रार्थ के बहुत सारे उदाहरण हैं और हुए हैं और उसमें राग द्वेष बढ़ गए हैं, हिंसा झड़प ये सब हो गई है, तो ये सब चलते रहते हैं। शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य का शास्त्रार्थ बहुत प्रमुख माना जाता है, जो मंडन मिश्र के साथ हुआ था और उनकी पत्नी उभय भारती के साथ। तो तत्व निर्णय के लिए हुआ था और शास्त्रार्थ के नियम होते थे कि जो भी पक्ष असत्य की जगह पर है, जिसका तत्व पक्ष कमजोर है, तो वह जो है अब शिष्य बन जाएगा, जो जिस पक्ष से हारा है। ऐसा इसलिए क्योंकि और शिष्यों समेत शिष्य बनेगा, तो ऐसा उसको ह्यूमिलिएट करने के लिए, हीन करने के लिए नहीं, बल्कि उसके कल्याण के लिए था, इसीलिए शिष्य बनाया जाता था। उसकी उपेक्षा नहीं की जाती थी, उसे शिष्य बनाया जाता था। यानी वह अब उनके पक्ष में शामिल होकर के अच्छे प्रेम से, क्योंकि शिष्य जो है वह पुत्र समान होता है, तो स्नेहपूर्वक वातावरण में रह करके वह और सीखेगा, उसमें कल्याण की भावना निहित थी। तो इसलिए वाद को बहुत महत्वपूर्ण माना गया और इसलिए ये भारत में ये परंपरा रही। तो उसमें हीन नहीं किया जाता है, बल्कि उसमें हराने का कुछ उद्देश्य नहीं होता है। तत्व निर्णय होना चाहिए, न्याय संगत होना चाहिए और दोनों ही पक्ष लेते हैं और उसमें समय भी दिया जाता है कि आप समय अगर कहीं और भी तत्व ग्रहण कर सकते हैं, कहीं से और अपने पक्ष में जुटा सकते हैं तो ले आए। ऐसा नहीं कि ये अंतिम ही हो रहा है, ये चर्चा हो रही है तो तो आप समय लेते हुए आइए। यानी ये जो तत्व निर्णय के लिए जो वाद होता है ये चलता रहता है, कोई एक समय एक ही काल का निर्णय नहीं होता है, ये कई समय तक चलता रहता है। तो विभिन्न मतावलंबियों के बीच में यहाँ पर देश में शास्त्रार्थ हुए हैं और इससे नए नए पंथ भी उत्पन्न होते रहे हैं और नए नए संप्रदाय उत्पन्न होते रहे, नए नए ग्रंथ लिखे गए हैं। और इससे जो है यह एक विकास की, तत्व निर्णय के विकास की एक बहुत अद्भुत गाथा है, जिससे कि भारत का अध्यात्म बहुत विकसित हुआ। यह एक जगह टिक करके सड़ा नहीं, लगातार इस पर चर्चाएं परिचर्चाएं होती रही, चाहे इसमें व्याकरण पक्ष हो, तर्क पक्ष हो, बहुत सारे पक्ष विपक्ष हुए, इसमें वितंडा और जल्प भी हुए और मारपीट भी हुई, लेकिन उसका जो है मारपीट का यहाँ पर मतलब नहीं है, उस उसको विभूति नहीं माना गया है और क्रोध और विद्वेष से किया गया उसका यहाँ पर शास्त्र में महत्व नहीं दिया गया और न सिर्फ सनातन धर्म में इसका कोई महत्व नहीं दिया गया है, इसलिए वाद का महत्व दिया गया है। हालांकि वितंडा वगैरह होते रहते हैं, परंतु उसकी प्रामाणिकता नहीं है, उसकी मान्यता नहीं है। तो जो विद्वान होते हैं वे जल्प और वितंडा में नहीं, बल्कि वे वाद में रहते हैं। यही भगवान ने यहाँ पर अपना संदेश दिया है। ओम हरि।